हेलो एव्रीवन इस अर्पितिया विधा ब्रैंड यू वीडियो और मैं चनल गाईज एंड टॉप 10 टिप्स एंट्रिक्स फॉम नूट 2 प्रो का एक और पाट आचुका है जिसका बहुत ताइम से वेट करें थे बट इस तिल वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बात कर ले तो अगर आप दोनों में से कोई भी गेम खेल सकते हो तो उस पर टैब करो और किसी भी मैच टाइमिंग्स में पार्टिसिपेट करो और इस मैच को अगर आप चिकंडेने करते हो तो आपको पैसे मिलेंगे अगर चिकंडेने नहीं भी करते हो तो पर किलके भी आपको पैसे मिलेंगे तो यहां से आप एजीली पैसे कर सकते हो अगर आप में थोड़ी बहुत स्केल्स हैं तो और दूसरी चीज यहां पर रिफर करके भी अर्ण कर सकते हो और क्योंकि यहां पर पांच लाख रुपए का जो लॉट्री टिकेट मिल सकती है आपको मतलब आप पांच लाख रुपए भी जीच सकते हो अगर आप रिफर वगेरा करते हो तो तो क्या करे हो जाके फटा फटा इस अप्रिकेशन इंस्टॉल करो लिंक आपको डिस्क्रिप्श आपको मारने के लिए तो मेक शुर्ण कर लो जब आप नीचे की साइड जंप करते हो तो आपका बॉड़ी पाट आपके क्रॉस एर को चुपा लेता है तो नीचे जो बंदा हो दिखनी पाता है आपको यहां पर एक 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 गोली नहीं मार पाता हूं कि किस तरह से आपको पूरा बटन दबा दो और जंप करते हैं आपको बंदा पूरा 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 दिखेगा और आपको एजली क्रॉस एर दिखेगा तो आप बंदे को नॉक आउट कर सकते हो आपको एक पहले वीडियो में बताया थे कि आप हिपफ़ायर मार सकते हो अगर आपके पास SMG है तो अराम से 20-30 मीटर दूर का आप हिपफ़ायर बहुत ही आराम से मार सकते हो बट मैं आपको एक चीज़ और क्लियर करना चाता हूं आज इस वीडियो में कि अगर आपके प करते करते हिपफ़ायर मार सकते हो और M4 का बुलेट स्प्रेड इतना नहीं होता है और जैसा कि मैं आपको यहां पर एग्जांपल के तौर पर दिखा जाता हूं यहां पर देगो नीचे बंदा था और मैंने जिगलिंग करते करते सारी बुलेट उस पर कनेट कर दी और इस करते हैं और आप स्टिल कन्फ्यूज हो जाते हो कि यार पहले किसको मारूं और उस चक्कर में दोनों ही आपको मार देते हैं बट आपको क्या करना मैं आपको बताता हूं अब देखो यहां पर क्या हो मुझे राइट और लेफ दोनों बन एक साहँ दिखे हो तो मैंने लेफ्ट वाले को मारना जरूरी समझा Quindi Cuz जब मैं लेफ्ट वाले के सामने जाता तो obviously राइट वाले को एंगल नहीं मिलता देखो यहाँ पे यह वाल ब्लॉक हो जाती और राइट वाला मुझ पे चड़ता इससे पहले मैंने उसे खूद के मार दिया तो यह बहुत एक simple सी, मतलब एक game sense की चीज़ है कि अगर आप इस condition में फस्ते हो तो आपको कैसे react करना और पहले क्या चीज़ आप करते हो point number 4, जब भी आप अपने teammate को follow करते हो ना यार उतनने से पहले उसको हर बार unfollow करा करो और खुद separate किसी ऐसी जगे पे उतरा करो जहाँ पे आपको gun मिलने के chance जादा हो तो यहाँ पे देखो मैं अगर किसी को follow करता हूँ तो मैं हर बार unfollow करता हूँ because मुझे gun दिख जाती है और definitely यार अगर आप teammate को follow करके रखोगे तो आप gun के उपर नहीं उतर पाओगे इरेंगल के map में किसी map में जो fog वाला weather होता है इतनी ज्यादा fog हो जाती है कि आपको fog दिखती नहीं है ठीक है मतलब fog sorry fog की वज़े से आपको बंदा नहीं दिखता है fog की वज़े से आपको आगे क्या हो रहा वो दिखता नहीं है तो इस condition में क्या करना आपको अराम से एक जगह पर रुक के अपने graphics खोलना है और यहां पर brightness होगी इसको बिलकुल zero यानि मतलब इसको low पर कर देना और देखो आपको यहां पर easily दिखने लग जाएगा जो भी आप देखना चाहते हो पॉइंट नमबर six बहुत सारे लोगों ने सुनाए कि आज जब भी कहीं open में भाग रहे हो नो जिगलिंग करते हो भागा करो इससे क्या होता है सामने लो बंदा आप पे एम नहीं लगा पाता है तो इस condition में बहुत सारे लोग क्या गलती करते हैं कि वो जब जब जिगलिं होगे सो make sure कि आपका जो crosshair है वो सेम डारेक्शन में रहे और आपका सिर्फ joystick मुव करें समझे जिए सिर्फ joystick ही ले इससे क्या होगा movement करते करते भी आप एक जगे पर एम करके भाग सकते हो कि आप जाके ट्रेनिंग रूम में टैप टैप की प्रैक्टिस करो विकार क्या होता है कि आप इस्प्रे करने लग जाते हो सौ दो सो मीटर ठीक है तो आपको क्या करना है इस्प्रे नहीं करना है आपको 6x को करने है फुल पे make sure कि 6x मिल जाए आपको और फुल पे करने के आपको इजली टैप टैप करना है टैप करना बतलब बहुत ही फायदयमान होता हो टैप टैप में आपकी एक भी बुलट मिस भी नहीं होती है तो टैप टैप करो अगर एनिमी ज्यादा दूर होता है तो पॉइंट नमबर एट इस वेरी सिंपल बहुत सा लोग कंफ्यूज रहते कि वाइट जिगल कप करने है शॉट जिगल कप करने हैं मैं आपको सिंपल सी चीज बतायता हूं वन वी वन होना तो आप कैसी भी जिगल करो कोई फरक नी पड़ता बट टू वी बन हो जाए ना त दूसरा भी आगया धेन मैंने थोड़ा सव इगल किया ताकि मैं दोनों की ब्रट से बच सको मेरी हैल्थ यहां पर एज़िल यहां पर नॉक कंफर म कर दिया तो यह उती है शॉट जिगल वाइट जिगल की तेक्निक कहां पर कभी यूज करना ही आपको खुद के गेमप्ले को ब्रेक कर पाऊ मतलब यह सारी चीज़े मैंने अपनी वीडियो में शेयर की हुई है आप जाके मेरी बाकी की वीडियो भी देख सकते हो इस कंडिशन में आप क्या करते हो आप फाइरिंग रोक देते और वो बंदा पीक करके आप फिर आपको कैसे भी करके मार देता है तो आपको यार फाइरिंग ही रोक नी है अभी मान लो मैं एक बंदे को मारने के लिए ओपन में आगे ठीक है मैंने गन रिलोड नहीं लगाई तरह और जब मैं कवर में आया तब मैंने होगा निलोड लगई तो यह चीज आप अपने गेम प्लेज में जरू ट्राय करना मतलब कई बार कई बार आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा अब आपको यहाँ पर सिंपल सी एक गेम सेंस की चीज बताता हूँ जब भी आपने टीडियम खेला होगा ठीक है जब आप सामने एक कंटेनर के पीछे किसी बंदे पर फायर कर रहे हैं और वो एकदम से आप फायर करना रोग देता है इसका मतलब है वो नेड़ करने वाला है आपको पोजिशन चेंज करने हैं और यह सारी चीजें बहुत सार लोगों पता होगी कि यार जब सामने एक बंदा फायर करना रोग देता है तो इसका मतलब हो नेड़ कर रहा है आपको हट जाना चाहिए तो क्लासिक में भी सेम चीज एपलाई होती है अगर मानलों आप कि आपको पर अपको आपको यह तो बहुता है तो फूल प्ली अप्ली तो प्लीज गयो बेग थम्स अप उन दीडीओ कर रहा है और आपको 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 पूजिए चेंज कर लेनी चाहिए तो या गाइज आज की इस वीडियो में इतना ही और अगर आपको ये टॉप 10 टिप्स ने टिक्स पसंद आए तो प्लीज गयो बेग थम्स अपन इस वीडियो और जो भी अभी तक ये वीडियो देख रहा है न वो कमेंट करके बताओ कि इन में से सारी चीजों में से कौन सी म अगर जो भी अभी तक ये वीडियो देख रहा है so till then be safe from coronavirus my name is Arpit and I'm signing out not bad इदर से होगा भाही सब कुश्च नहीं नहीं है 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 इदर से पीछे से बिलकुल रोटेट मारेंगे ना जो कि अज्याने नहीं और समस्ट रुख जा मैं खड़ेंगे शुच अज्यान शुक्ताया वही आते ही पर गया कि पर गछेट रहे है लगताया वही आपका है बंग्डातर कि आपको आपकि एद्दकिक्स याइवाई चिदे और माइवाई